ओम श्री गणेशाय नमः। कैसे हैं आप सभी? गणपति महोत्सव चल रहा है और पावन पवित्र सोमवार का दिन है। बड़े सरलतम तरीके से आप सभी को आज दीपक का उपाय करना चाहिए। दीपक में सभी देवी देवताओं का तेज ओजस्व बसता है और आने वाली विपत्तियाँ इससे दूर होती है और भगवान जी इससे प्रसन्न होते हैं। दीपक जब जब घर में प्रज्वलित होता है तो परिवार में एक अलग ही तरह की खुशियाँ आना आरंभ हो जाती है। तो सबसे पहले दीपक का ही उपाय जान लेते हैं। और उपाय जो है अपने आप में कोई भी एक व्यक्ति करे, महिला, पुरुष, कोई भी व्यक्ति कर सकता है, निश्चित रूप से लाभ होता है। कैसे करें उपाय को, ध्यान से सुनिए। जो पहला उपाय है वह बहुत सरल है। आप शिव मंदिर जो घर पर विराजमान है वहाँ कर सकते हैं, नहीं तो महादेव के मंदिर में आज देर रात्रि तक अगर आपका जाना हो तो भी आप कर सकते हैं। निश्चित रूप से हर एक कार्य में सफलता मिलना आरंभ हो जाएगी। सबसे पहले कमेंट्स में लिख दीजिए गणपति बप्पा मोरिया या Shree Shivay नमस्तुभ्यम लिख दीजिएगा। अब आप सभी को क्या करना है, जो गुरुजी ने उपाय कहा है उसमें मात्र आपको एक गोल बत्ती के घी के दीपक की जरूरत पड़ेगी और साथ ही एक चावल का दाना और विशेष तौर पर एक बेलपत्र की आवश्यकता पड़ने वाली है। इसमें मन कामेश्वर महादेव जो कि अपने आप में इच्छा पूर्ति के लिए सहायक है, उनका आपको ध्यान करना है, ठीक है। जो बेलपत्र है उसे पूर्ण रूप से आपको लाल चंदन से लपेट लेना है, अर्थात अच्छी तरह से उसमें लाल चंदन लगाना है तीनों पत्तियों पर। और तीनों पत्तियों में लाल चंदन लगाने के बाद आप एक चावल का दाना बेलपत्र के ऊपर रख दीजिएगा। नारी के जीवन में जब भारी परेशानियां आ रही हों, रोग संकट कष्ट बढ़ रहे हों, तो गुरुजी ने कहा है लाल चंदन बहुत अधिक लाभ देता है। किसी कारण से लाल चंदन उपलब्ध नहीं है तो पीला चंदन या अष्टगंध कोई सा भी चंदन का स्वरूप आप प्रयोग में ले सकते हैं। तो चंदन आप लगा लीजिए तीनों पत्तियों में, उसके ऊपर एक चावल का दाना रखकर आप सभी मन कामेश्वर महादेव की जय कहते हुए, अर्थात मनोकामना कहते हुए शिवलिंग पर आज शाम को समय जाएंगे तो आप समर्पित कर दीजिएगा। घर के मंदिर में भी कर सकते हैं। फिर एक गोल बत्ती का घी का दीपक आपको लेना है और उस दीपक के अंदर आपको मात्र एक काली मिर्च डालनी है। कितनी? मात्र एक काली मिर्च डालनी है, घी का दीपक लगाना है। मन कामेश्वर महादेव का नाम लेकर काली मिर्च जो आपने घी के दीपक में डाल रखी है और विशेष तौर पर गोल बत्ती का इसमें प्रयोग लिया है, उसे आप सभी जो है प्रभु के नाम मंत्र का स्मरण करते हुए आवश्यक रूप से महादेव के सन्मुख आप पूर्व या उत्तर दिशा की ओर लगा दीजिएगा। गुरु जी कहते हैं एक काली मिर्च, एक चावल का दाना, एक बेलपत्र में चंदन कमाल करता है और मन कामेश्वर महादेव तो हर एक मन की कामना सिद्ध कर देता है। बहुत सरल उपाय है परंतु चमत्कारी है। उपायों को बिल्कुल आप हल्के में ना लीजिएगा कि इनमें क्या होगा कैसे होगा। लाखों लोगों के पत्र आते हैं जिसे हाँ गुरुजी स्वयं पढ़ भी नहीं पाते, इतने सारे उनमें चमत्कार साक्षात लिखे होते हैं। तो मंदिर में कर दीजिए, घर में कर दीजिए, इच्छा आपकी है। काली मिर्च हर एक कार्य में बल प्रदान करता है, परिवार से सभी संशय कष्ट पीड़ा को मुक्त करता है। तो यह कार्य आज देर रात्रि तक आप कर दीजिएगा, कोई पैसा समय लगना नहीं है। शिव मंदिर में ही रखी हुई बेलपत्र भी आप प्रयोग में ले सकते हैं, बस वह साफ सुथरी हो, एक चावल का दाना उसमें आपको रख देना है। तो इस तरह से मनकामेश्वर महादेव का नाम लेकर एक बेलपत्र जिसमें आपको अच्छी तरह से चंदन लपेटना है, अर्थात लगाना है, मनकामेश्वर महादेव का नाम लेकर एक चावल का दाना रखकर आप सभी समर्पित कर दीजिए। हर घर में यह चीज़ें उपलब्ध होती है और बड़ी आसानी से हो जाती है। तो करके देखिएगा प्रथम वाला उपाय बहुत सरल है, देर रात्रि तक कर सकते हैं। दूसरा उपाय जो बहुत सरल है उसे भी आप कर लीजिएगा, लाभ मिलेगा। यह है, जैसे आप जानते होंगे गुरुजी ने कह रखा है कि आप सभी को विशेष तौर पर बेलपत्र की माला बनानी है। ठीक उसी विधि से अगर गणेश जी महाराज के पंडाल जाना हो या गणपति गजानन घर पर विराजमान हो या गणपति महाराज किसी भी स्वरूप में आप जो है उनके दर्शन करने जाते हैं या घर पर विराजमान है, तो आज अपने घर पर आप गणेश जी महाराज को बेलपत्र की जो माला है वह महादेव को समर्पित करें और गणेश जी महाराज को दुर्वा की माला समर्पित करें। दुर्वा घास कहीं से लाकर अपने मन की कामना कहकर एक धागे में लपेटते हुए अर्थात बांधते हुए इनमें जो है जैसे बेलपत्र, तुलसी, इनमें जो है और दुर्वा सुई चुभोई नहीं जाती, सिर्फ धागे का प्रयोग कर कर छोटे-छोटे बंडल बनाकर इनकी माला तैयार करी जाती है। तो घर पर आज मनोकामना कहकर या गणेश जी के मंदिर में पंडाल में जाकर अपनी मनोकामना का एक गोलबत्ती का घी का दीपक लगाकर गणेश जी महाराज के गले में आप अष्टविनायक गणेश जी का स्मरण कर देते हैं या गणेश जी के किसी भी स्वरूप जो कि अपने आप में अद्भुत है उनका स्मरण कर कर आप जो है उनके गले में दुर्वा की माला चढ़ा देते हैं आज विशेष तिथि पर, तो निश्चित रूप से आपको लाभ देखने को मिल जाएगा। इसी तरह से गुरुजी ने बेलपत्र की माला कह रखा है। अगर आपको शिव मंदिर आज जाना हो, महादेव के घर पर जो मंदिर शिवलिंग विराजमान है वहाँ पर, तो आप सभी क्या करें कि विशेष तौर पर शिवलिंग पर चढ़ी हुई बेलपत्र को जो वहाँ पर आप धागा लेकर गए हैं उसमें अपनी मनोकामना कहते हुए और Shree Shivay नमस्तुभ्यम मंत्र का जाप करते हुए इसे सिद्ध कर लीजिए। और विशेष तौर पर जो शिवलिंग विराजमान है मंदिर में, उनके गले में अर्थात पिंडी स्वरूप में अपनी मनोकामना कहकर, इसमें कोई गिनती नहीं है कि आप 108 लीजिए, कम ज़्यादा जैसा भी मिल जाए वही आपको शिवलिंग पर चढ़ा देना है। गुरुदेव कहते हैं बेलपत्र की माला जो भी विशेष तिथि पर महादेव के गले में धारण करवा देता है अपनी मनोकामना कहकर, भले ही रोग मुक्ति हो, कर्ज मुक्ति हो, व्यापार वृद्धि हो, संकट कष्ट पीड़ा हो, उनका निदान हो जाता है। तो आवश्यक रूप से गणेश जी के गले में दुर्वा की माला और महादेव के लिए बेलपत्र की माला अगर आपसे संभव हो तो आप आज जरूर से समर्पित करके आइएगा। आज पावन पवित्र सोमवार की तिथि है तो उपाय तो चमत्कार स्वरूप में फल देने वाला है ही। तो हमने बात कर ली दूसरे उपाय की, बढ़ते हैं तीसरे दीपक के उपाय की तरफ। जैसे क्या सोमवार का दिन है, तुमरुकेश्वर महादेव अर्थात तुमरुका जी, तुमरुका जी वही हैं जिन्होंने शिव महापुराण की कथा महादेव और माता रानी को प्रथम बार में सुनाई थी, ऐसी मान्यता है। उनका नाम लेकर सोमवार के दिन जो भी काले तिल गोल बत्ती के घी के दीपक में डालकर महादेव के मंदिर में प्रदोष काल में या देर रात्रि तक जला देता है, तुमरुकेश्वर महादेव को वरदान प्राप्त है कि आप उनके कष्ट हर देना। तो कोई पैसा समय लगना नहीं है, एक साफ सुथरा दीपक लीजिए, उसमें आप सभी थोड़ा काले तिल डालिए, तुमरुकेश्वर महादेव का नाम लेकर तुमरुका जी का शिव मंदिर में कि प्रभु मेरे कष्ट हर दीजिए, दुख दूर कर दीजिए कहते हुए देर रात्रि तक प्रज्वलित कर कर आइएगा। यकीन मानिए परिवार में एक अलग ही तरह की बरकत होगी और खुशियाँ हर स्वरूप में बनी रहेगी। तो यह तीसरा कार्य भी कर सकते हैं, एक साथ चार पांच कार्य भी किए जा सकते हैं। तो यह बात हो गई। गणेश उत्सव चल रहा है, सोमवार की पावन पवित्र तिथि है, तो आपको गणेश जी के चरणों में 108 दुर्वा की माला जरूर से, या दुर्वा ही साधारण सरल तरीके से 108 की संख्या में समर्पित करना है। गणपति गजानन घर पर विराजमान है या गणेश जी के मंदिर में जाते हैं, धूप लगाते हैं, उनके नाम का दीपक लगा रहे हैं या गूगल की धूप कर रहे हैं, हवन कर रहे हैं, तो गुरु जी ने कह रखा है हमें धूम्रवर्ण गणेश जी का स्मरण करना है। कि इसका स्मरण धूम्रवर्ण गणेश जी का स्मरण करना है। तो कमेंट्स में लिख दीजिए धूम्रवर्ण गणेश जी की जय। यह बात हो गई। इसके साथ ही आज के दिन देर रात्रि तक आपको लगता है भारी कलेश मेरे परिवार में होता है, हर स्वरूप में छोटी-छोटी बातों में गुस्सा करते हैं सभी जन, तो आपको एक सफ़ेद फूल लेना है। सफ़ेद फूल आप सभी लेकर जो है पूरे घर में घुमाकर देर रात्रि तक कभी भी किसी भी समय गणेश जी जो महादेव का शिवलिंग है उस पर चढ़ा देते हैं। एक जो सफ़ेद फूल है जिसे अपने घर में घुमाया है तो निश्चित रूप से आपकी कामना आज सिद्ध हो जाती है। तो यह कार्य भी आज देर रात्रि तक आप कर सकते हैं, निश्चित रूप से आपको लाभ मिलेगा। तो इस तरह से यह जानकारी थी। इसके साथ साथ आज 108 चावल के दाने का भी उपाय गुरुजी ने बता रखा है, जिसे अपने घर के मंदिर में प्रदोष काल में आपको करना क्या है कि एक गोल बत्ती का दीपक लगाना है। शिवलिंग जो मंदिर में है या घर के मंदिर में है, आपकी इच्छा है, आपको सबसे पहले शिवलिंग पर त्रिपुंड बनाना है चंदन से। इच्छा आपकी है, आप लाल चंदन पीला चंदन कैसा प्रयोग में लेना चाहते हैं। फिर अपने हाथ में 108 चावल के दाने लेकर आपको त्रिपुंड के ऊपर मनोकामना कहते हुए चिपका देने हैं, समर्पित कर देने हैं। 108 चावल के दाने का गुरुजी का एक यह प्रथम वाला उपाय है। दूसरा, साधारण सरल तरीके से आप कुछ भी नहीं कर सकते तो अपने हाथ में 108 चावल के दाने लेकर शिवलिंग पर आज के दिन चढ़ा देने से सोमवार के दिन सभी दुख कट जाते हैं, शास्त्र वर्णन कहता है। साथ के साथ आज आप सभी को आवश्यक रूप से एक माला Shree Shivay नमस्तुभ्यम महामंत्र का भी जाप करना चाहिए। आज महादेव के मंदिर में दीप लगाना, बेलपत्र वृक्ष के नीचे दीप लगाना भाग्य खोल देता है। हर हर शंभु।